प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों को वह कविता पढ़ाऊंगी जो दादा और पोती के बीच में संबंध बता रहा है और यहाँ पर इस कविता में दादा और पोती में क्या समानता है उस पर प्रकाश डाला गया है। जैसे आप ध्यान दिए होंगे तो आपके घर, आपने अगर देखा होगा ध्यान से तो आपके घर में छोटा भाई बहन होगा तो आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को स्टार्टिंग में दांत नहीं होते हैं, चलते समय वो लड़खड़ा के चलते हैं, खाने पीने को कुछ भी वो मुंह में डालते हैं उनको समझ नहीं होती है। और जब दूसरे साइड आपने देखा होगा, अगर आपके घर में दादा दादी हैं तो आपने देखा होगा कि बहुत बूढ़े होने के बाद दादा दादी भी लगभग सेम कंडीशन में आ जाते हैं। जैसे बच्चे हरकतें करते हैं वैसे बड़े भी करने लगते हैं और कुछ चीजें उनकी जो है वो सेम हो जाती है। जैसे चलने फिरने में वो भी खुद से नहीं चल पाते हैं, उन्हें भी सहारे की जरूरत पड़ने लगती है, लाठी हो या कोई पकड़कर उठाए, और उनके भी दांत टूट जाते हैं। खाने पीने में उन्हें जैसे बच्चों को हल्की चीजें दी जाती है वैसे उन्हें भी हल्की चीजें देना शुरू कर देना पड़ता है। तो इस तरह से आपने देखा होगा कि जो समानता है दादी और पो, दादा और पोती का, वही इस कविता में भी बताया गया है कि दादा और पोती की किस तरह की समानता हो जाती है। तो हम आगे बढ़ते हैं कविता की तरफ, ध्यान से सुनिएगा। दादाजी की पोती जी से बड़े मजे की छनती है, पोती लुढ़क लुढ़क कर चलती लोट पोट हो जाती है। दादाजी भी चलते डगमग ऐनक जब खो जाती है, इसीलिए शायद दोनों में कुछ ज्यादा ही बनती है। देखिए दोनों को सेम बताया गया है, उनकी समानता बताई गई है कि दादाजी की पोती जी से बड़े मजे की छनती है, बड़े मजे की छनती है यानी बड़े बड़े मजे से बनती है, मतलब दोनों बहुत अच्छे से रहते हैं। पोती लुढ़क लुढ़क कर चलती लोट पोट हो जाती है। कह रहे हैं कि पोती जो है वो लुढ़क लुढ़क कर चलती है। लुढ़क लुढ़क कर चलना मतलब कभी चलती है और कभी गिर जाती है, लोट पोट हो जाती है और काफी खुश हो जाती है। लोट पोट हो जाना, जैसे हम कहते हैं बच्चा हंसते हंसते लोट पोट हो गया, तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, लोटपोट हो जाती है। दादाजी भी चलते डगमग ऐनक जब खो जाती है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि और दादाजी की भी स्थिति सेम हो जाती है कब, जब उनकी ऐनक खो जाती है, यानी जब उनके चश्मे खो जाते हैं तो दादाजी भी डगमग होने लगते हैं। जिस तरह से लुढ़क लुढ़क कर पोती चलती है वैसे ही दादाजी भी लुढ़क लुढ़क कर चलने लगते हैं। इसीलिए शायद दोनों में कुछ ज्यादा ही बनती है और यही वजह है कि दोनों में जब समानता पाई जाती है, यानी दोनों एक जैसे ही हैं, इसलिए उन दोनों में बहुत बनती है। दूसरे पैराग्राफ में दिया गया है कि दादाजी हो चले पोपले, दलिया खिचड़ी खाते हैं, पोती जी के दांत दूध के चीजें नरम चबाते हैं, हलवा पूरी खाकर दोनों की ही दावत मनती है। कह रहे हैं कि दादाजी हो चले पोपले, पोपले यानी कि बिना दांत के, दादाजी को एक भी दांत नहीं है, दादाजी पोपले हो गए। दलिया खिचड़ी खाते हैं। अब दादाजी क्या खाते हैं, दलिया और खिचड़ी ही खाते हैं, क्योंकि दांत नहीं है तो मजबूत चीजें वो नहीं चबा सकते हैं, इसलिए वो हल्की चीजें खाते हैं।
पोती जी के दांत दूध के चीजें नरम चबाते हैं और कहते हैं कि पोती जी के भी तो जो दांत हैं वो नरम है, दूध के दांत है, यानी जन्म का दांत है, नरम दांत है, वो भी नरम चीज ही खा सकती है, कड़क चीज है वो भी नहीं खा सकती। हलवा पूरी खाकर दोनों की ही दावत मनती है, इसलिए वो लोग कोई कड़क चीजें नहीं खाते हैं, ज्यादातर क्या खाते हैं, हलवा और पूरी खा करके दोनों ही दावत मनाते हैं, पार्टी करते हैं। अभी हाल पोती का मुंडन धूमधाम से किया गया, दादाजी के सिर पर मुश्किल से उगता है कोई बाल नया। कह रहे हैं कि दोनों की बाल में भी समानता बताई जा रही है यहाँ पर कि अभी ही हाल में पोती का जो है वो धूमधाम से क्या किया गया, मुंडन किया गया। मुंडन मतलब क्या, बाल को निकलवा देना। तो अभी हाल में ये काम किया गया कि पोती का मुंडन किया गया, लेकिन दादाजी का ऑलरेडी मुंडन हो गया है। दादाजी के सिर पर मुश्किल से उगता है कोई बाल, यानी पूरे बाल झड़ गए हैं, यानी दोनों सेम हो गए अब। दादाजी हैं बड़े सयाने, पोती भी गुणवंती है। और दोनों में क्या सेम है कि दादाजी बड़े ही सयाने हैं, होशियार हैं, और पोती भी जो है वो कोई कम नहीं है, वो भी बड़ी गुणवंती है, यानी बहुत कलावती है, बहुत कला वाली है, बहुत गुण है उसके अंदर। दादाजी नक चढ़े सभी से, पल भर में चिढ़ जाते हैं, पर पोती को ले गोदी में रोज घूमने जाते हैं। पोती से तो दादाजी की कभी न लेकिन ठनती है, दादाजी की पोती जी से बड़े मजे की छनती है। कह रहे हैं यहाँ पे कवि कि दादाजी नक चढ़े सभी से, पल भर में चिढ़ जाते हैं। जो दादाजी हैं वह बहुत ही नक चढ़े हैं, यानी थोड़े थोड़े बातों पर गुस्सा होने वाले हैं। नक चढ़े हम उनको ही बोलते हैं जो छोटी छोटी बातों पे तुनक जाते हैं। तो दादाजी छोटे छोटे बातों पे तुनकने वाले हैं, खिसियाने वाले हैं, पल भर में चिढ़ जाते हैं, कोई कुछ बोले तो तुरंत चिढ़ जाते हैं। पर पोती को ले गोदी में रोज घूमने जाते हैं, लेकिन पोती से नहीं चिढ़ते हैं, पोती से उनकी बड़ी बनती है। पोती से तो दादाजी की कभी न लेकिन ठनती है, लेकिन दादाजी का जो है वो पोती से कभी भी कुछ खटकता नहीं है, बिगड़ता नहीं है। दादाजी की पोती जी से बड़े मजे की छनती है। दादाजी जो है उनकी पोती जी से बड़े मजे की, यानी बहुत अच्छे से बनती है, बहुत अच्छे से रहते हैं दोनों। तो इस प्रकार से इस कविता में दादा और पोती को सेम बताया गया है, दोनों की समानता दर्शाई गई है और बहुत ही सुंदर ढंग से इस कविता को प्रस्तुत किया गया है कि जब हमारा बुढ़ापा और बचपन लगभग एक जैसा ही होता है।